जीसा कि thumbnail के उपर आपने देखा है कि इस तरीके से हम YouTube के वीडियो अपने प्लेलिस्ट के अंदर या अपने गलेरी के अंदर डाउनलूड कर सकते हैं एगर YouTube का कोई playlist है जैसे कोई course है या फिर कोई गानों का playlist है वो आपको पूरा पूरा playlist आपको चाहिए तो आप कैसे download करेंगे या फिर आपको कोई YouTube पे वीडियो देख रहे हैं जो कोई गाना है उसको आपको MP3 में download करना है तो वो कैसे करेंगे या फिर जैसे Facebook का कोई वीडि तो उसको original वीडियो आपको चाहिए जो कि आप download करना चाहते हैं या फिर किसी को share करना चाहते हैं तो वीडियो की रूप में कैसे share करेंगे यही सब वीडियो इसके अंदर देखेंगे और अगर आपको यही सब काम mobile और computer दोनों पर कर सकते हैं तो किस तरीके से करेंगे mobile पर क मेंजर है वो की एक paid software है मैं आपको paid software के recommend नहीं करूँगा दूसरा software है फिरी download manager जो की YouTube के लिए काम नहीं करता बाकि जो वीडियो है दो दूसरी website के वीडियो होते हैं वो उनके लिए काम करता है तो इसके बारे में बताएंगे अगर YouTube के लिए सिरफ especially आज के इस वीडियो क YouTube के उपर किसी भी वीडियो जो Facebook या Instagram का होता है या फिर YouTube का होता है उसको कैसे download करेंगे और वहीं पर आपको बता दूँगा कि किस तरीके से उस वीडियो को जो आप only MP3 ले सकते हैं या फिर वीडियो के रूप में ले सकते हैं ये कैसे करेंगे चले देखते हैं तो बहले ह इसके लिए हमको कौन सा software चाहिए यानि कौन सा app चाहिए तो वह जो app मैं आपको बता रहा हूं वह app आपको Google के जो Play Store है उसके उपर नहीं मिलेगा इसको आपको Google के Chrome browser पे आप Google पे ही सर्च किजिए आप जो भी browser यूज़ करते हैं लेकिन उसको Google पे ही सर्च किजिए तो व आप के उफिशल साइट जो है विडमेट एप.com इसके उपर ही क्लिक कीजिएगा यहां पे आएगा औफिशल डाउनलोड का बटन तो अफिशल डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो यह आपको डाउनलोड के लिए बोलेगा आप यहां पे डाउनलोड में देख सकते हैं तो unauthorized app को आपको install के लिए permission देनी पड़ती है तो वहाँ पर permission देकर आप install कर सकते हैं मेरे पास यह यहाँ पर यह download हो रहा है जैसे कि यह download पहले से हुआ है तो यहाँ पर मैं इसको click करूँगा तो यहाँ पर update के लिए बोल रहा है क्योंकि open करने के बाद में जैसे आप बहुत यह first time एक छोटा side दिखाता है यह इतना यह डाता यह open हो गया इसके बाद में इसके अंदर कुछ नहीं करना आपको यहाँ से देख चले जाना है इसको यहाँ से remove कर दीजिए अभी आप जो है facebook के उपर जाईए आप जो आपको अगर आपको गलेरी में डाउनलोड करना जैसे आप यहाँ पे share करेंगे ना तो यह शेयर में जो करते हैं तो यह वीडियो share नहीं होता यहां से सिर्फ link share होता इसका तो अगर वीडियो के रूप में आपको शेयर करना तो उसको पहले डाउनलोड करना पड़ेगा तो डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है यहाँ पे जो यह शेयर वाला बटन दिख रहा ना Vidmate के उपर आपको click कर देना इससे ये जो वीडियो है Vidmate के उपर redirect हो जाएगा redirect होने के बाद में ये same video Vidmate के उपर भी आपको दिखाएगा ठीक है यहाँ पर ये जो बटन आ रहा है ये जो installation का ये अभी तो नीचे आ रहा है ये थोड़ी देर में यहाँ पर बड़ा बटन दिखाएगा ठीक है यहाँ पर मैं आपको इसके उपर click करता हूँ तो यहाँ पर click करने के बाद में देखो इसके अंदर option आ गए MP3 में download करना है ये अगर कोई जैसे मालो status audio रहता है तो उसको आप MP3 में download कर सकते है ring tune बनाने के लिए अगर आपको पुरा वीडियो चाहिए तो किस format में चाहिए वहाँ पर आप जैसे select कर लिजे और select करने के बाद में आप download के ओपर click कर दीजे download के बाद में ये downloading status आ गया यहाँ पर आपको पता चल जाता है कि वीडियो download हो जाता है तो यहाँ पर आप play करके देख सकते हैं यहाँ पर भी मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे कि मेरा glary है glary के अंदर आपको दिखा देता हूँ यह video वहाँ पर आया है कि नहीं ठीक है तो मैं आपको glary के अंदर लेके जाता हूँ जैसे कि मेरा यह phone है phone की memory के अंदर मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ ठीक है यह मेरा phone memory है यह videos है यहाँ पर videos के अंदर यह मैं आपको दिखाता हूँ जो वीडियो अभी आपको दिखा रहा था, ये वही वीडियो है, ठीक है, तो इसके अंदर आप कोई भी प्लेयर चुनके, इसको चलाए सकते हैं, चलाएं, अभी मैंने आपको डाउनलोड करके दिखा है, इसके अलावा अगर माल लो यूटूब का कोई वीडियो है, तो से डाउनलोड कर सकते हैं, तो यूटूब के वीडियो के लिए आपको यूटूब के ओपर जाना है, जैसे कि मैं कोई भी आपको लेटेस्ट, डीजे सॉंग, जैसे माल लो, डीजे सॉंग, आपको कोई भी डीजे सॉंग, जो है, या फिर कोई भी आपकी पसंद का कोई भ कर देता है वह के बटन के उप साथ में यहां पर डाउनलोड का बटन भी है जब ढूणलूड करेंगे तो यह यूटूब के प्लेयर के लिए ही डाउनलूड हो जाएगा जब आपके पास नेट रहेगा तो वहाँ से आप चला सकते हैं लेकिन आपकी गलेरी में नहीं जाएगा आप किसी को शेर नहीं कर सकते हैं शेर करेंगे तो लिंक के रूप में शेर होगा अगर आपको वीडियो को शेर करना है तो उसके लिए आपको शेर बटन पर जाना है शेर बटन के उपर जाने के बाद में बहुत सारे एप्स खुल जाएंगे वहाँ पे नीचे में आपको एक और एप मिलेगा जो वीडिमेट आपने डाउनलूड कर रखा है वह वाला तो उसके उपर आप क्लिक कर दीजे क्लिक करने के बाद में ये फिर रिडिरेक्ट होगा यानि कि एक चोटा सा एड देखना पड़ेगा आपको इसके लिए रिडिरेक्ट हो जाएगा जैसे रिडिरेक्ट करेंगे तो वहाँ पे आपको ये जो है आपको options देदेगा कि music के रूप में डाउनलोड करना है या फिर इसको वीडियो के रूप में डाउनलोड करना है अगर मालो आपको MP3 में डाउनलोड करता है तो 256K के अंदर MP3 के अंदर आप इसको अंदर select रहे है और आप अपनी चुआइस के साफ से सेट भी कर सकते है उसके बाद में सीधा आपको इसके ओपर डाउनलोड में क्लिक कर देना है डाउनलोड क्लिक करने के बाद में ये डाउनलोड हो चुका है डाउनलोड इसके अंदर क्या होता है पहले वीडियो डाउनलोड होता है वीडियो को फिर ये इसको क्या करता है जिसे कि कनवर्ट करता है MP3 के अंदर चेक बटन के उपर आप जाके देख सकते हैं यहाँ पे देखें कनवर्टिंग चल रहा है 6MB का ओडियो फाइल आपका जो है डाउनलोड होगा ठीक है यह कनवर्ट होने के बाद में सीधा MP3 में ही आपका जो है यह चलेगा अब यहाँ पे देखते हैं चंद्रा ओफिशल शॉंग यह जो है अभी इसको कनवर्ट हो जाने देजिए उसके बाद मैं मैं आपने मोपाइल की गलेरी में ले जाके आपको दिखाता हूं कि यही और यो जो है गलेरी में ही से हुआ है या नहीं है ठीक है मैं इसको फास्ट फॉर्वड कर देता हूं जैसे कि आप यहां पे बहुर हो गए होंगे तो यह ओल्मॉस्ट डाउनलोड हो गया है ठीक है यह कनवर्ट यहां पर मिनिमाइज कर देता हूं मिनिमाइज करने के बाद मैं मैं अपने मोबाइल की गलेरी में आपको लेके जाता हूं मोबाइल की गलेरी के अंदर जैसे कि यह मेरा मोबाइल का गलेरी है यहां पर आपको ओडियो फाइल दिखाता हूं जिसे यह यह ओडियो था ओड चंद्रा ओफिशल सॉंग जो अभी हमने डाउनलोड किया है इसको आप मैं चला के भी दिखा देता हूं आपको ठीक है कोई smp चीज जो है प्ले लिस्ट आपको अगर डाउनलोड करना है तो वह किस तरीके से डाउनलोड करेंगे जैसे कि मां आपको यहांपर मालो की कॉर्स जैसे मालो कोर्स दिखाता हूं कोर्स है जैसे मालो की math classes ठीक है math classes chapter 1 का class 11 का एक chapter है इसकी कोई प्ले लिस्ट होगी जैस ठीक है? जिसे कि यह जो है playlist है, मालो, यहां पर 215 वीडियो है, यह 215 वीडियो को आपको पूरा download करना है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यह जो 3 . है, 3 . के ओपर click किजे, 3 . के ओपर click करने के बाद में, आपको आएगा share playlist, share playlist के बटन के ओपर click कर देना है, share playlist क के उपर क्लिक करेंगे तो आपका जो यह आपने MB that डान्लोड कर रखा है वह वीड्मेट इप यहां पे दिखाएगा उस वीड्मेट एब के उपर क्लिक करेंगे और यह पूरी ब्लै-लिस्ट आपको इसको click नहीं करूँगा क्योंकि यह बहुत सारी वीडियो हैं यह मुझे जरूरत के नहीं है लेकिन यहां से आप जैसे download button तो click करेंगे तो download button के ओपर click करने के बाद में इस सारे वीडियो आपके one by one जो है download हो जाएंगे ठीक है तो इस तरीके से आप कोई भी वीडियो या playlist म अपने mobile में download कर सकते हैं अब आपको बताता हूं कि अगर यह सेम काम आपको अगर computer की screen पर करना हो computer पर करना हो तो कैसे करेंगे तो चलते हैं computer की screen के ओपर यहां पर आपको क्या करना है जैसे कि आपको net on कर लेना है net आपका होनी रहना चाहिए क्योंकि कोई भी downloading करना तो net तो चाहिए उसके बाद में जैसे कि मानलो कि आपको YouTube का कोई वीडियो डाउनलोड करना तो सबसे पहले आपको YouTube open करना है उसके बाद में जैसे आप जो YouTube के के उपर कोई भी वीडियो देख रहे हैं तो उस वीडियो को अगर डॉट करना है जैसे कि मालो कोई भी वीडियो है या कोई गाना है तो उसको आप यहां से जैसे मालो यह वीडियो है इसके ओपर double click कर दीजिए double click करने के बाद में जैसे हैं तो यह जो YouTube के आपको को download link मिलेगी ठीक है वहां से भी आप download कर सकते हैं लेकिन ये तरीका जो है और तरीका है इस तरीके से better तरीका मां आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा जसे आप कैसे download कर सकते हैं तो यहां पर जेकिए ये सर्च हो रहा है यहां पर यह डाउनलोड हो गया इसके अंदर multiple options हैं आपको कैसे भी डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है इस तरीके के formats में आप यहाँ पर डाउनलोड लगाएंगे तो यह जो है डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा जैसे कि मापको डाउनलोड प्रिटन पर क्लिक करके दिखा देता हू यहाँ पर आजाएगा ठीक है डाउनलोडिंग के लिए जा रहा हैं यह दखी यह जो है तीन सो तरीके ripe का जो फाइल है वो डाउनलोडींग के लिए it करसकते हैं यूटूब से अगर आपको एत्वे डाउनलोड करना तो यूटूब से जैसे की मां लो की यह आपनी जो की YouTube multi-downloader के नाम से एक साइट है जैसे कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं यही साइट के उपर आप क्लिक कीजिए क्लिक करने के बाद में जो पहली लिंक है उसके उपर आप जाईए जानी के बाद में यहाँ पे जो link वाला option है उसके अंदर यह जो search box है उसके अंदर आप अपनी link जो है control भी करके पेस्ट कर दीजे वहाँ पर यह वीडियो को search कर लेगा उसके बाद में यहाँ पर आपको format बता देगा format के अंदर जैसे कि मालो में 720 के अंदर आप इसको download के लिए लगाता हूँ जैसे इस चैनल के उपर मालो आपको एक एक जामपल दे रहा हूँ इस चैनल के उपर कोई playlist है यहाँ पर प्ले लिस्ट है इस प्ले लिस्ट के मैं यह पांच वीडियो इसके उपर right click करके इसकी जो link है उसको copy कुछ वीडियो ब्लोग की वही रहते हैं तो वह आप नहीं कर पाते हैं लेकिन बाकी सारे वीडियो आप यहाँ पर जैसे डाउनलोड के नीचे यह MP4 723 पिक्षल का है तो इसके अंदर आप जो है क्लिक करूंगा तो यहाँ पर डाउनलोडिंग स्टाट हो जाएगा तो इस तरीके से आप जो है YouTube और Facebook और Instagram के कोई भी वीडियो जो है वो इस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं उमीद करता हूं कि यह जानकारी आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी और आपके काम की होगी तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए हमारे वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपके फैमिली मेंबर्स जिनको यह जानकारी चाहिए है उनके साथ यह वीडियो सेर कीजिए जिससे की हमारा सपोर्ट होगा और ऐसे ही और वीडियो के लिए आप हमको करके रखिए जिससे की जो नेक्स्ट वीडियो डालते हैं सीमिलर टाइप के वीडियो जो हम उसका नोडिपिकेशन आपको तुरंथ मिल जाए